भारत को अगर प्राकृतिक रूप से बांटा जाए तो इसे तीन भागों में बांटा जा सकता है। सबसे उत्तर में पर्वतीय भाग, मध्य में मैदानी भाग एवं दक्षिण में पठारीय भाग के रूप में बांटा जा सकता है। तो आज हम इस वीडियो में भारत के पठारों के बारे में जानेंगे कि भारत में कौन से पठार किस राज्य में और कहाँ पाए जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार search Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो इस वीडियो में आप सभी पठार के बारे में जानने वाले हैं, तो आप पहले ये जान लीजिए कि पठार होते कैसे हैं। आमतौर पर 1000 मीटर से नीची पहाड़ियाँ जिसका ऊपरी भाग समतल दिखाई दे उसे पठार कहा जाता है। जैसे कि ये आपका समतल भाग हुआ मैदानी भाग, और यहाँ से 1000 मीटर से नीची पहाड़ियाँ जो कि इस प्रकार से समतल दिखाई दे। पर्वतीय भाग इस प्रकार से दिखते हैं, लेकिन पठारी भाग इस प्रकार से ऊपर मैदानी भाग की तरह दिखते हैं, इसे पठार कहा जाता है। चलिए इमेज में भी आप सभी एक बार देख लीजिए। यह भाग जमीन से ऊंचा भी है और समतल भी है, अतः इसे पठार कहा जा सकता है। आपने प्रारंभ में जाना कि भारत में पठारीय भाग भारत के दक्षिणी भाग में पाए जाते हैं, तो इसे भारत का प्रायद्वीपीय पठार भी कहा जा सकता है। तो चलिए अब जानते हैं भारत के सभी प्रायद्वीपीय पठारों के बारे में। प्रायद्वीपीय भारत के पठार, इस पठार को मुख्य रूप से दक्कन ट्रैप के नाम से जाना जाता है। आपने भारतीय पठार के बारे में अगर पढ़ा होगा तो सबसे पहले आपने दक्कन का पठार के नाम ही सुना होगा। इस समग्र पठारी भाग को मुख्य रूप से दक्कन ट्रैप के नाम से जाना जाता है। और नर्मदा नदी इस प्रायद्वीपीय पठार को दो भागों में बांटती है, एक नर्मदा के उत्तरी भागों वाले पठार और नर्मदा के दक्षिणी भागों वाले पठार। दक्कन ट्रैप का मुख्य हिस्सा महाराष्ट्र में स्थित है। अब चलिए भारतीय राज्यों में दक्कन ट्रैप को अन्य नामों से भी जाना जाता है, इसे इसे उस राज्य में क्या कहा जाता है इसके बारे में जानेंगे। तो धारवाड़ का पठार कर्नाटक में स्थित है। कर्नाटक का प्राचीन नाम धारवाड़ भी था, इसलिए इसे धारवाड़ का पठार कहा जाता है। रायसीना का पठार आंध्र प्रदेश में है। आप इसे रायसीना की पहाड़ी मत समझ लीजिएगा, क्योंकि रायसीना की पहाड़ी नई दिल्ली में स्थित है और रायसीना का पठार आंध्र प्रदेश में स्थित है। विदर्भ का पठार यह नागपुर में स्थित है। नागपुर वाले इलाके को विदर्भ भी कहा जाता है और विदर्भ क्रिकेट एसोसिएशन नागपुर में ही स्थित है। यह नागपुर और वर्धा वाले क्षेत्रों को विदर्भ का पठार कहा जाता है। नेक्स्ट है विंध्याचल का पठार, यह पूर्ण रूप से मध्य प्रदेश में स्थित है और प्रश्न यहीं से बनते हैं जो कि एक ही राज्य में पूर्ण रूप से स्थित हैं। जैसे कि धारवाड़ का पठार कहाँ है? कर्नाटक में। रायसीना का पठार कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। विंध्याचल का पठार कहाँ है? मध्य प्रदेश में।
कुछ अन्य पठारों के नाम जान लेते हैं जो कि एक से अधिक राज्यों में स्थित हैं, जैसे कि मालवा का पठार, यह मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात वाले कुछ हिस्सों में फैले हुए हैं। अगला है बुंदेलखंड का पठार। उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भाग को बुंदेलखंड भी कहा जाता है और यह थोड़ा सा मध्य प्रदेश में भी आ जाता है और बुंदेलखंड का पठार मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला है बघेलखंड का पठार। बघेलखंड का पठार मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट है छोटा नागपुर का पठार। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनते हैं कि छोटा नागपुर का पठार कहाँ है? झारखंड में। छोटा नागपुर के पठार को भारत की रूढ़ घाटी भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ से बहुत अधिक मात्रा में कोयला का निष्कासन किया जाता है। अगला है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनता है कि पूर्वोत्तर का पठार किस राज्य में स्थित है? पूर्वोत्तर का पठार मेघालय राज्य में स्थित है। अब चलिए इन सभी पठारों को एक बार भारत के मैप में भी देख लेते हैं। चूँकि नर्मदा नदी इस प्रकार से गुजरती है और यह प्रायद्वीपीय पठार को दो भागों में बांटती है, उत्तर और दक्षिण में। मालवा का पठार इस वाले इलाके में फैला हुआ है। बुंदेलखंड का पठार इस वाले इलाके में फैला हुआ है। बघेलखंड का पठार इस वाले इलाके में फैला हुआ है और यह हजारीबाग का पठार, छोटा नागपुर का पठार, यह झारखंड में, झारखंड पूर्ण रूप से पठारी इलाका ही है। पूर्वोत्तर का पठार यहाँ मेघालय में स्थित है, जहाँ पर गारो खासी की, गारो खासी जयंतिया की पहाड़ियाँ हैं। दक्कन ट्रैप का मुख्य हिस्सा यहाँ पर स्थित है जो कि महाराष्ट्र राज्य में है। नेक्स्ट है तेलंगाना का पठार, यह तेलंगाना में स्थित है। धारवाड़ का पठार यह कर्नाटक में है। रायसीना का पठार यह आंध्र प्रदेश वाले इलाके में है। और त-, तमिलनाडु में भी कुछ पठारी भाग हैं जिसे तमिलनाडु का ही पठार कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप सभी ने भारत के पठारीय इलाके के बारे में जाना कि भारत के किस राज्य में कौन सा पठार स्थित है। तो वीडियो के लास्ट में आपसे एक प्रश्न पूछना चाहूँगा कि भारत के किस राज्य में धारवाड़ का पठार और भारत के किस राज्य में पूर्वोत्तर का पठार स्थित है। आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।